हेलो एवरीवन, तो आज हम बना रहे हैं idli और dosa. इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे हम सिंगल बैटर से बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं हम इसे कैसे बनाएंगे। idli Dosa Batter बनाने के लिए एक कप उड़द दाल लेंगे, आधा चम्मच मेथी दाना लेंगे और इसे अच्छे से वॉश करके इसे हम भिगो देंगे सात से आठ घंटे के लिए। अब हम यहाँ पर राइस लेंगे, ये हम दो कप लेंगे और इसे भी हम अच्छे से वॉश कर लेंगे दो तीन बार और इसको भी हम अच्छे से आठ सात आठ घंटे के लिए भिगो कर छोड़ देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल अच्छे से फूल गई है और इसका पानी मैंने पहले ही निकाल दिया था अच्छे से धुल के, और यहाँ पर चावल भी अच्छे से हो गए हैं। तो अब हम इसे पीस लेंगे। यहाँ पर दाल और चावल दोनों को अलग-अलग पीसना है क्योंकि दाल को हमको एकदम फाइन पेस्ट करना है और चावल को हल्का सा दरदरा रखना है। आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ हो गया है। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है, ज़्यादा पानी नहीं मिलाना है। तो पहले से ही पानी था तो इसलिए मैंने उसमें पानी नहीं डाला था। इसी तरह से बाकी का भी पीस लेंगे। तो मैं आपको बता दूं, थोड़ी मेरी आवाज़ ख़राब हो गई है तो थोड़ा सा आप मैनेज कर लीजिएगा। बहुत सारे लोगों को idli dosa बनाना बहुत टफ लगता है, लेकिन मैं आपको बता दूं इससे ज़्यादा आसान तो कुछ भी नहीं है। मैंने पहले भी idli dosa की बहुत सारी रेसिपी शेयर की है, आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। उसमें बहुत सारी वैरायटी के dosa आपको देखने को मिलेंगे और मैं ट्राई करती हूँ कि सिंगल बैटर से ही आपको idli और dosa बनाना बताऊँ मैं आपको। यहाँ अच्छे से मिक्स कर लिया है और हम इसे ओवरनाइट के लिए छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फर्मेंट हो गया है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद ये रेडी है idli dosa के लिए। इससे आप 15 प्लस dosa बना सकते हैं, बहुत सारी वैरायटी के dosa बना सकते हैं आप। पहले हम इस बैटर से idli बनाएंगे और मैं आपको बता दूं इतनी सॉफ्ट idli बनती हैं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगी। idli मोल्ड में पहले मैंने घी अप्लाई कर दिया था, उसके बाद मैंने इसमें बैटर डाल दिया है और अब हम इसे स्टीम करेंगे, 15 मिनट्स के लिए स्टीम करेंगे। और मैं आपको सिर्फ idli और dosa बनाना बता रही हूँ, यहाँ मैंने चटनी की कोई रेसिपी शेयर नहीं की है क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती, इसलिए मैंने चटनी की रेसिपी शेयर नहीं की है। पहले से मैंने चटनी बना ली थी। तो आप देख सकते हैं हमारी idli बनके तैयार हो गई है। देख के ही पता चल रहा होगा बहुत सॉफ्ट idli बनके तैयार हुई है। तो आप लोग भी ट्राई करिएगा। चलिए अब हम dosa बना लेते हैं। Dosa बनाने के लिए हमें बैटर में थोड़ा पानी ऐड करना पड़ेगा जिससे कि ये इस तरह की कंसिस्टेंसी में आ जाए।
Dosa बनाने के लिए मैंने नॉन स्टिक तवा लिया है। यहाँ पर पहले ऑयल अप्लाई किया था, उसके बाद मैंने पानी के छींटे मारे हैं, जिससे कि हल्का सा तवा ठंडा हो जाए और जब हम बैटर स्प्रेड करें तो ये अच्छे से स्प्रेड हो जाए। तो इसको हल्के हाथों से स्प्रेड करना है आपको। थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर देंगे। गोल्डन कलर आने के बाद dosa बनके तैयार है। तो आज की मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.